Madam नमस्ते। मैडम मैं मंजू कामवाली, कल अपनी बात हुई थी ना फोन पर।
नमस्ते। ओह आ आजा आजा आ जाओ।
हाँ जी।
<laughs> आओ मंजू, आओ, मैं तुम्हें घर दिखा देती हूँ।
हम्म
ये हॉल है,
हम्म हॉल तो बड़ा है। हम्म
आओ बाथरूम दिखा देती हूँ।
हम्म
यह है बाथरूम,
ठीक है।
आओ इधर आओ।
हम्म
यह है किचन, आओ। यह है हमारा किचन और ऊपर दो बेडरूम है।
हम्म और गोडाउन कहाँ है?
गोडाउन तो पीछे ही होगा ना।
हाँ हाँ ठीक है।
हाँ। आओ चल, अब तो काम स्टार्ट कर दे। पहले झाड़ू मार ले, वो एक झाड़ू उधर रखी है।
हम्म जी मैडम।
तुम लोग आजकल कपड़े ही ऐसे पहनती हो तो आदमी रेप नहीं करेगा तो और क्या करेगा? पहले निमंत्रण तो तुम ही देती हो ना, इसलिए तो आजकल रेप के केसेस बढ़ रहे हैं।
मैडम, पेपर में छपने वाली नब्बे परसेंट खबरें झूठी होती हैं। रेप और आपसी तालमेल में फर्क होता है। कभी कभी खबर आती है एक लड़की के साथ एक आदमी दो साल से रेप कर रहा है, कोई चार साल से। ये भी कोई रेप होता है? जब तक लड़की को पैसे मिलते रहते हैं तब तक ठीक है। हाँ, जब पैसे मिलने बंद हो जाते हैं तब लड़की बोलती है मेरे साथ रेप हुआ है, और किसी के बहकावे में आकर आदमी को फंसा देती है। अरे दो साल पहले कहाँ गई थी अकल, जो दो साल बाद पता चला लड़की को कि उसका रेप हुआ है। मैडम आप एकदम सही बोलती हैं, आजकल लड़कियां ही पहल करती हैं। मेरे जैसी किसी कामवाली ने एक स्टार की जिंदगी खराब कर दी। एक साल तक तो अच्छा चलता रहा और जहाँ किसी चीज की कमी पड़ी कि लटका दिया बेचारे को। आजकल लड़कियां अपना दिमाग कम चलाती हैं और दूसरे का ज्यादा सुनती हैं और कर बैठती है गलती, फिर पछताती है कि ये मैंने क्या कर दिया।
ये बात तो तेरी सही है, तो बातें तो बड़ी अच्छी करती है। कितनी पढ़ी लिखी है तू?
पढ़ी तो कम हूँ पर दुनियादारी बहुत देखी है। घर घर जाके काम करके बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मैडम इससे बड़ी पढ़ाई क्या होगी?